नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AMIT GS CENTER में। दोस्तों मैं हूं अमित कुमार और आज की इस वीडियो में हम जनवरी से जून तक के टॉप 50 करंट अफेयर्स के पार्ट 2 वीडियो को देखेंगे। ठीक है, तो इस वीडियो में शुरू से अंत तक जरूर बने रहिएगा क्योंकि आप लोगों के एग्ज़ाम के दृष्टि में ये जो करंट अफेयर्स है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको पता है कि आपके एग्ज़ाम में करंट अफेयर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप gk के मोस्ट इम्पोर्टेंट 1000 क्वेश्चंस के pdf को डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, वहां जाकर आप लोग चेक कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, थोड़ा सा आपको पेमेंट करना पड़ेगा। ठीक, और इसके साथ साथ आप लोग टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, यहाँ पर मैं फ्री pdf प्रोवाइड कराता रहता हूँ। ठीक है, तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को और देखते हैं पहला प्रश्न क्या है। तो पहले प्रश्न को हम देखते हैं। पहला प्रश्न हमारा है, किस शहर में 23 नई गार्बेज कैफे खोले गए हैं? ठीक है, तो किस शहर में खोले गए हैं? तो ये दिल्ली में खोले गए हैं। ठीक है, कहाँ पर? दिल्ली में। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? तो अरविंद केजरीवाल है। ठीक है, चलिए फटाफट हम लोग दूसरे प्रश्न की तरफ चलते हैं। दूसरा प्रश्न है, किस राज्य के मुख्यमंत्री सॉरी किस राज्य के मुख्य न्यायाधीश सुनील कुमार अवस्थी ने अपने पद से इस्तीफा दिया है? तो किस राज्य के मुख्य न्यायाधीश हैं? तो ये हैं मध्य प्रदेश के। ठीक है, मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है दोस्तों? तो भोपाल है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, किस राज्य में थिपुसुम त्यौहार मनाया गया था? तो हाल ही में, यानी कि ये जो त्यौहार मनाया गया था ये फरवरी के आसपास मनाया गया था। तो ये थिपुसुम जो त्यौहार है किस राज्य से संबंधित है? तो यानी कि किस राज्य में है, किस राज्य में मनाया गया था? तो ये मनाया गया था तमिलनाडु में। ठीक है, ओके, अगला प्रश्न है, एशिया के टॉप डेस्टिनेशन लिस्ट में भारत के कितने शहरों को जगह मिला हुआ है? ठीक है, तो ये टॉप डेस्टिनेशन वाले लिस्ट में इन जगहों को शामिल किया गया है। चार जगह हैं ये, दिल्ली, जयपुर, गोवा और उदयपुर। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अभी हाल ही में पहाड़ों में उगने वाली बर्फीली मशरूम किस राज्य में उगाई गई है? ठीक है, तो यहाँ पर तो ये गलत लिख गया है। ठीक है, आप इसको हम क्या कहेंगे, चलिए इस पर हम बा, बाद में अगले वीडियो में हम बात करेंगे, इस पे ज़्यादा हम चर्चा नहीं करेंगे। हो सकता है अगर गलत हो गया तो आप कहेंगे गलत पढ़ा दिया हमें। ठीक है, उसको छोड़िए आप लोग। ठीक है, चलिए यहाँ पर देखिए, राजस्थान रॉयल्स ने किसे अपना निर्देशक नियुक्त किया है? ठीक है, तो, तो राजस्थान रॉयल्स ने, ठीक है, कुमार संगकारा को अपना निदेशक नियुक्त किया है। ठीक है, ये कुमार संगकारा जो हैं ये श्रीलंका के खिलाड़ी हैं। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, श्री शक्ति सेट, ठीक है, Shri Shakti sat ground station ISRO ने कहाँ खोला है? ठीक है, या कहाँ खोला है? तो ये जो इसका जो राइट आंसर है वो है कोयम्बटूर में। ठीक है, कोयम्बटूर कहाँ पर स्थित है? तो तमिलनाडु में स्थित है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
अमृत महोत्सव जो हाल ही में खबरों में था वह किस समारोह का उत्सव है? तो किस समारोह का उत्सव है? तो ये भारत की आज़ादी के 75वें वर्ष का उत्सव है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, किस शहर ने अपना पहला L C N G station launch किया है? तो इसको लॉन्च किया है जोधपुर ने। ठीक है, किसने? जोधपुर ने लॉन्च किया है। अगला प्रश्न, किस राज्य ने मिशन भागीरथ के नाम से अपना स्वयं का पैकेज्ड पेयजल लॉन्च किया है? तो तेलंगाना ने किया है। तेलंगाना राज्य है, इसकी राजधानी क्या है? हैदराबाद है। ठीक है, अगला प्रश्न है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, ये है भारत का पहला डॉग पार्क किस शहर में स्थापित किया गया है? तो भारत का पहला जो डॉग पार्क है वो स्थापित किया गया है हैदराबाद में। ठीक है, ये शहर है कहाँ का? तेलंगाना का। ठीक है, वहाँ की राजधानी है। अगला प्रश्न देखते हैं, वर्ष 2020 में दुनिया भर के पर्यटकों का सबसे पसंदीदा शहर कौन सा है? ठीक है, तो ये जो शहर है वो है बाली शहर। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, ग्लोबल एनर्जी सिक्योरिटी के लिए भारत ने किसके साथ समझौता किया? ठीक है, किसके साथ समझौता किया है? तो ये किया है इंटरनेशनल एनर्जी एसोसिएशन के साथ में। किसके साथ में? इंटरनेशनल एनर्जी एसोसिएशन के साथ में, सॉरी एजेंसी है। ठीक है, यहाँ पर क्या होगा? इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के साथ में क्या किया है? समझौता किया है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, विश्व कुष्ठ रोग उन्मूलन दिवस 2021 की थीम क्या रखी गई है? ठीक है, तो ये रखी गई है beat leprosy and stigma and advocate for mental wellbeing. ठीक है, क्या रखी गई है? Beat leprosy and stigma and advocate for mental wellbeing. Okay, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, बीसीसीआई ने सत्तासी वर्षों में पहली बार किस क्रिकेट टूर्नामेंट को नहीं आयोजित करने का फैसला लिया है? ठीक है, तो ये भी आपका इंपॉर्टेंट प्रश्न बन जाएगा। तो ये है रणजी ट्रॉफी को आयोजित नहीं करने का फैसला लिया। ठीक है, तो आपको मैं बता दूं यहाँ पे बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन है? तो सौरभ गांगुली हैं। ठीक है, इसके सचिव कौन है? तो सचिव हैं जय शाह। ठीक है, जो कि अमित शाह के सुपुत्र हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय अभिनेत्री प्रियंका चोपड़ा ने किस नाम से अपना हेयर केयर प्रोडक्ट लॉन्च किया है? ठीक है, तो फिल्में तो अभी बना नहीं रही हैं, तो इन्होंने क्या लॉन्च कर दिया है? अपना हेयर केयर प्रोडक्ट लॉन्च कर दिया है। ठीक है, ताकि यहाँ से कमाई हो सके। एनोमाली नाम है इसका। ठीक है, एनोमाली इस प्रोडक्ट का नाम है। ठीक है, अगला प्रश्न है, एशियाई क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो किसको नियुक्त किया गया है एशियाई क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष के रूप में? तो जय शाह को नियुक्त किया गया है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सा ट्रेन डिब्बों को साफ करने के लिए अल्ट्रावायलेट रेज का उपयोग करने वाला पहला मेट्रो बना है? ठीक है, तो यहाँ पे मेट्रो की बात की गई है, तो ये है लखनऊ मेट्रो। ठीक है, अपने डिब्बों को साफ करने के लिए किसका प्रयोग कर रहा है? अल्ट्रावायलेट रेज का प्रयोग कर रहा है। ठीक है, और ये लखनऊ जो है आपको पता होना चाहिए लखनऊ कहाँ है, तो लखनऊ उत्तर प्रदेश की राजधानी है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। आयुष्मान भारत के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो किया किसको किया गया है? आर एस शर्मा को किया गया है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, पल्स पोलियो अभियान का पहला राउंड किसने लॉन्च किया? तो पहला राउंड जो लॉन्च किया है 2021 का ये जो प्रोग्राम था इसको लॉन्च किया है राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने। ठीक है, अगला प्रश्न है, जो बाइडन ने किस देश को F thirty five fighter jets बेचने पर रोक लगाई है? तो यूएई यानी कि यूनाइटेड अरब अमीरात पर रोक लगा दिया है। ठीक है, मतलब कि जो अमेरिका है वो एफ थर्टी फाइव जो जेट्स हैं वो यूएई को नहीं बेचेंगे। ठीक है, अभी रोक लगा हुआ है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, किस राज्य में देश का पहला इग्लू कैफ़े खोला गया है? तो जम्मू कश्मीर राज्य में देश का पहला इग्लू कैफ़े खोला गया है। अगला प्रश्न, किस राज्य ने वृक्षों के संरक्षण के लिए बॉटनिकल गार्डन की स्थापना की है? ठीक है, तो उत्तराखंड राज्य ने। ठीक है, यहाँ के सीएम कौन है? तो यहाँ के सीएम हैं, क्या नाम है उनका? तो पुष्कर सिंह धामी है। ठीक है, यहाँ के गवर्नर कौन है? तो बेबी रानी मौर्य है। ठीक है, यहाँ की राजधानी क्या है? तो देहरादून है। दूसरी राजधानी क्या है? तो गैरसैंण है। ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं हम लोग। अगले प्रश्न पे चलने से पहले मैं आपको याद दिला देता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा मेरे दोस्तों, और लाइक करना भी मत भूलिएगा। ठीक है, साथ ही साथ दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा ताकि आप सभी लोगों को, आप सभी दोस्तों को, ठीक है, मेरी वीडियो पहुंच सके। ठीक है, तो इसी के साथ ही हम चलते हैं चौबीसवें प्रश्न को देखते हैं। किसे शिक्षा के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए महात्मा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? दोस्तों दिल्ली का तो आपको पता है वहाँ की शिक्षा व्यवस्था कितनी शानदार हो चुकी है। ठीक है, और ये किसके कारण हुई है? तो ये मनीष सिसोदिया वहाँ के शिक्षा मंत्री हैं और वहाँ के मुख्यमंत्री हैं कौन? अरविंद केजरीवाल। ठीक है, तो जो सबसे ज़्यादा जो क्रेडिट जाता है वो जाता है मनीष सिसोदिया को, और इसी के लिए, ठीक है, इसी के लिए इनको महात्मा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ठीक है, मनीष सिसोदिया इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, विश्व वेटलैंड दिवस कब मनाया गया? ठीक है, तो विश्व वेटलैंड यानी कि विश्व आर्द्र भूमि दिवस कब मनाया जाता है? हर वर्ष कब मनाया जाता है? तो दो फरवरी को मनाया जाता है। ठीक है, कब मनाया जाता है? तो हर वर्ष दो फरवरी को मनाया जाता है विश्व वेटलैंड दिवस। ठीक है, अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने हर घर पानी हर घर सफाई मिशन की शुरुआत करी है? तो किसने की है? तो पंजाब गवर्नमेंट ने इस अभियान की शुरुआत की है। ठीक है, अगला प्रश्न है, ऑक्सफोर्ड ने किस शब्द को वर्ष 2020 का हिंदी शब्द घोषित किया? ठीक है, तो ये जो हिंदी शब्द है क्या है? आत्मनिर्भर है। ठीक है, इंग्लिश में क्या बोलते हैं? सेल्फ रिलायंस बोला जाता है। ठीक है, क्या बोला जाता है? सेल्फ रिलायंस बोला जाता है। दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि हमारे देश में आत्मनिर्भर भारत का जो अभियान चला, शायद इसी वजह से ऑक्सफोर्ड ने इस शब्द को हिंदी शब्द 2020 घोषित किया। ठीक है, या 2020 का हिंदी शब्द इसको घोषित कर दिया। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं और ये भी काफ़ी शानदार प्रश्न है। ये है, इसरो ने भारत की पहली मानव रहित उड़ान कब लॉन्च करने की घोषणा की है? तो कब की है? तो दिसंबर 2021 में इसका क्या होगा? लॉन्च होगा। ठीक है, ये जो मानव रहित उड़ान है ये दिसंबर 2021 में लॉन्च होगी। तो अब हम उनतीसवें प्रश्न को देखते हैं। उनतीसवां प्रश्न है, अमेज़न कंपनी के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ठीक है, तो किसको नियुक्त किया गया? एंडी जैसी को नियुक्त किया गया है। ठीक है, इसके पूर्व में सीईओ कौन थे? तो वो थे जेफ बेजोस। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत की सबसे कम उम्र की महिला पायलट बनकर किसने नया कीर्तिमान स्थापित किया है? ठीक है, तो किसने किया है? तो ये हैं आयशा अजीज। ठीक है, कौन है? आयशा अजीज जो हैं ये भारत के सबसे कम उम्र की महिला पायलट हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, ये भी काफ़ी चर्चित है। ठीक है, लॉन्च पुस्तक the little book of encouragement के लेखक कौन है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों ये है दलाई लामा। ठीक है, तो चलिए हम लोग अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, बजट 2021-22 में स्वास्थ्य के लिए कितने करोड़ रुपए जारी किए गए? ठीक है, तो इसका जो आंसर मैं देख पा रहा हूँ, आप भी देख रहे हैं, ये 2.24 करोड़ है। ठीक है, तो ये जो प्रश्न है डाउटफुल है, इसको हम देखेंगे अगले वीडियो में। ठीक है, तो अभी के लिए अगले प्रश्न पे चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय रेलवे ने किस नाम से बैटरी और बिजली से चलने वाली इंजन लॉन्च किया है? ठीक है, तो भारतीय रेल ने किस नाम से इस इंजन का क्या नाम रखा है? तो ग्रीन इंजन नाम रखा है। क्या रखा है? ग्रीन इंजन इसका नाम रखा है, जो कि बैटरी से या फिर बिजली से चलेगी। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं और ये प्रश्न है चौंतीसवां, भारत अमेरिका के बीच सोलहवां संयुक्त युद्ध अभ्यास कहाँ कराया गया? ठीक है, तो ये कराया गया दोस्तों राजस्थान में। ठीक है, राजस्थान में कराया गया है। अगला प्रश्न है, लोकतंत्र सूचकांक की वैश्विक रैंकिंग यानी कि global ranking of democracy index में भारत का कौन सा स्थान है? ठीक है, तो कौन सा स्थान है? तिरपनवा स्थान है। ठीक है, तिरपनवा स्थान भारत को मिला है। अगला प्रश्न देखते हैं, कोरोना मुक्त होने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो ये जो प्रदेश है अंडमान निकोबार है। ठीक है, याद रखिएगा अंडमान निकोबार है। ठीक है, रेडमी इंडिया स्मार्टफोन के नए ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? तो सोनू सूद जो कि एक्टर हैं और एक समाज सेवी भी उभर के आए हैं 2020 से। ठीक है, कोरोना काल में इन्होंने बहुत ही ज़्यादा लोगों की हेल्प करी और बहुत ही ज़्यादा फेमस भी हो गए हैं। ठीक है, इनको लोग बहुत ज़्यादा पसंद करने लग गए हैं। ठीक है, तो रेडमी इंडिया स्मार्टफोन के नए ब्रांड एम्बेसडर ये बनाए गए हैं। ठीक है, चलिए याद रखिएगा सोनू सूद से संबंधित प्रश्न आ सकता है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा फेमस और चर्चा में रहे हैं इस कोरोना काल के दौरान में। अड़तीसवां प्रश्न है, बीएसई, ठीक है, दुनिया का कौन सा सबसे बड़ा स्टॉक एक्सचेंज बना है? ठीक है, तो ये दुनिया का नौवां सबसे बड़ा स्टॉक एक्सचेंज बना है। ठीक है, अगला प्रश्न है, भारत का कौन सा राज्य ई कैबिनेट को लागू करने वाला पहला राज्य बना? तो ये बना है दोस्तों हिमाचल प्रदेश। ठीक है, अगला प्रश्न है, किसने असोम माला परियोजना का शुभारंभ किया? असोम, यही असोम किसकी बात कर रहे हैं यहाँ पे? असोम तो असम, ठीक है, असम की बात कर रहे हैं। ठीक है, तो असम को असोम भी कहा जाता है। ठीक है, तो असोम माला परियोजना का शुभारंभ किसने किया? तो हमारे देश के प्रधानमंत्री, ठीक है, नरेंद्र मोदी ने किया है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, किस देश की सेना ने कोविड नाइन्टीन परीक्षण के लिए कुत्तों को तैनात करेगी? किसको तैनात करेगी? कुत्तों को तैनात करेगी, तो भारत की सेना ऐसा करेगी। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, हिमा दास को किस राज्य सरकार ने डीएसपी पद पर नियुक्त किया है? तो डीएसपी पद पर नियुक्त किया है असम सरकार ने हिमा दास को। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर जो स्थापित किया जाएगा ये है पटना में। ठीक है, बिहार की राजधानी पटना। अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने गरीब लोगों को खाना खिलाने के लिए माँ योजना की शुरुआत की है? तो पश्चिम बंगाल सरकार ने माँ योजना की शुरुआत की है। ठीक है, यहाँ के राज्यपाल कौन है? तो जगदीप धनखड़ हैं और मुख्यमंत्री कौन है? तो ममता बनर्जी है। कैपिटल की बात करें तो कैपिटल क्या है? तो कोलकाता यहाँ का कैपिटल है। ठीक है, अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न पे जाने से पहले हम आप लोगों को याद दिला दें कि चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, चलिए सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, ठीक है। चलिए उम्मीद करता हूं कि आपने सब्सक्राइब भी कर लिया होगा और वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा। आगे बढ़ते हैं, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अभ्युदय योजना की शुरुआत की है? ठीक है, तो उत्तर प्रदेश सरकार ने, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, ठीक है, उन्होंने अभ्युदय योजना की शुरुआत की है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री की बात की गई यहाँ पर, तो कौन है वो? योगी आदित्यनाथ है, ठीक है। यहाँ के आ, गवर्नर कौन है? तो गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। ओके, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। आईपीएल 2021 में सबसे महंगे खिलाड़ी कौन बने? तो सबसे महंगे खिलाड़ी बने क्रिस मॉरिस। ओके, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। फांसी की सज़ा पाने वाली स्वतंत्र भारत की पहली महिला कौन बनी है? तो ये बनी है शबनम, ठीक है, बहुत ही बड़ा काम कर दिया इसने, शबनम, ठीक है, फांसी की सज़ा पाने वाली स्वतंत्र भारत की पहली महिला बनी है, ठीक है। चलिए बहुत ही तगड़ा कांड किया था इसने। आ, किस जिला को कोविड नाइन्टीन रोकने के लिए स्कोच गोल्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया? ठीक है, तो किस जिला को कोविड नाइन्टीन रोकने के लिए स्कोच गोल्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो अयोध्या को, जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है, ठीक है, और यहीं पे राम मंदिर का निर्माण भी हो रहा है, ठीक है, अयोध्या में ही। अगला प्रश्न है, इसरो ने किस वर्ष तक मिशन चंद्रयान थ्री लॉन्च करने की घोषणा करी है या किया है? तो वर्ष 2022 तक इसरो ने मिशन चंद्रयान थ्री लॉन्च करने की घोषणा कर दी है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं और आज का लास्ट प्रश्न है, डीआरडीओ ने किस नाम से भारत का नया रडार सिस्टम लॉन्च किया है? तो उस रडार सिस्टम का नाम है उत्तम, ठीक है। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना मत भूलिएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।